इस video में portable oxygen cylinder के बारे में आपको मैं बताऊंगा। जैसा कि आपको पता है कि देश में corona का संक्रमण बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। हर रोज़ कई सारे नए मामले जो है आ रहे हैं और लोग जो हैं घर पर रहने के लिए ही जो है मजबूर हैं, क्योंकि बाहर का हालत जो है बहुत ख़राब होते जा रहा है। इस क्रम में बहुत सारे राज्यों ने अप, अपने यहाँ जो है कंप्लीट जो है लॉकडाउन भी कर दिया है। कोविड उन्नीस का जो मामला इतना सारा बढ़ रहा है, उसमें हम देख रहे हैं कि बहुत सारे अस्पतालों में बेड और oxygen cylinder का कमी भी बहुत देखने को मिल रहा है, जिसके चलते लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है, पेशेंट्स को बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है। ऐसे में कुछ लोग जो हैं, कुछ लोग जो कि corona संक्रमण से पीड़ित हैं, वो अस्पताल ना जाकर अपने घर में ही खुद को जो है क्वारंटाइन जो है यहाँ पर किए हुए हैं। ठीक है, जो लोग अपने घर में क्वारंटाइन है वैसे लोगों को हो सकता है कि oxygen cylinder का ज़रूरत पड़े। तो मैं आपको बता दूं कि ऐसे कंडीशन में आप ऑनलाइन या offline पोर्टेबल जो होता है oxygen cylinder, वो आप जो है अपने लिए घर पर मंगवा सकते हो। Portable oxygen cylinder एक आपको मैं बता दूं शॉर्टकट में, तो एक छोटा सा डिब्बा होता है जिसमें कि oxygen को कंप्रेस करके डाला गया होता है। बहुत वज़न में काफ़ी हल्का होता है, जिसको आप अपने घर पर भी यूज कर सकते हो डॉक्टर का सलाह लेके। क्यों अगर यहाँ पर अगर हम home क्वारंटाइन है तो क्यों हमको portable oxygen cylinder का ज़रूरत पड़ सकता है? जो भी व्यक्ति corona वायरस से संक्रमित हैं, ठीक है, तो मैं आपको बता दूं कि उनके फेफड़ों पर सबसे ज़्यादा असर होता है, जिससे उन्हें सांस लेने में काफ़ी दिक्कतों का जो है वहाँ पर सामना करना पड़ता है। कई लोग जो है खुद को home आइसोलेट कर रहे हैं क्योंकि अस्पतालों में तो जगह मिल नहीं पा रहा है, बड़ा मुश्किल है। ऐसे स्थिति में जो है oxygen से कमी से जो है जूझने के लिए उनको portable oxygen cylinder की ज़रूरत होती है, जो कि आपकी डॉक्टर के सलाह लेकर जो है आप अपना यूज कर सकते हो घर में और उसको खरीद भी सकते हो ऑनलाइन मार्केट से। एक चीज़ याद रखिए कि डॉक्टर का एडवाइस लेना बहुत ज़रूरी है portable oxygen cylinder use करने के लिए। आप अगर oxygen cylinder को ऑनलाइन ऑर्डर करने के बारे में जो है आप विचार कर रहे हैं तो आप सबसे पहले अपने डॉक्टर से सलाह ले लीजिए, ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि oxygen cylinder पंप पर बेस्ट केन होता है। इसका इस्तेमाल सीधे मुंह में या फिर mask के ज़रिए जो है नाक व मुंह से जो है किया जा सकता है। हालांकि इसमें दोस्तों oxygen की मात्रा जो है कम होती है, क्योंकि यह portable oxygen cylinder है। इसका इस्तेमाल तब किया जा सकता है जब स्थिति जो है काफ़ी ज़्यादा गंभीर हो, इमरजेंसी वाली स्थिति हो, तब आप इसको यूज कर सकते हो। Portable oxygen cylinder को आप ऑनलाइन खरीद सकते हो, जैसे कि मैं वेबसाइट बता दूं, अमेजन से, फ्लिपकार्ट से, या फिर आपका वन एम जी से, मेड लाइफ से, या फिर आपका फार्म इजी से जैसे ऑनलाइन जो पोर्टल हैं और फार्मेसी प्लेटफॉर्म है, वहाँ से आप इसको आसानी से ऑनलाइन ऑर्डर दे के खरीद सकते हो, अपने घर पर मंगवा सकते हो। इसका जो कीमत होता है, price होता है, अलग अलग वेबसाइट पर थोड़ा थोड़ा आपको डिफरेंस मिलेगा, ठीक है। तो अलग अलग price इसका होता है, जो कि आप वेबसाइट पर जाके इसके बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। किसी भी cylinder का जो price होता है वो उसके पंप काउंट और फुल वॉल्यूम पर जो है डिपेंड करता है। तो खरीदने से पहले उसका फुल रिव्यू जो चेक कीजिए आप ज़रूर से। जो लोग पहले उसको यूज किए हुए हैं वो रिव्यू देते हैं, तो जब से अच्छा जो रिव्यू लगे आपको वो आपको परचेज करना चाहिए। अगर आप इसको offline ख़रीदना चाहते हो तो अपने नज़दीकी किसी फार्मेसी की दुकान पर जाके जो है आप इसको ख़रीद सकते हो। तो portable oxygen cylinder इमरजेंसी में यूज करने के लिए बनाया गया है, ताकि आप अपने फैमिली डॉक्टर से सलाह लेकर आप इसको घर पर भी यूज कर सकें, क्योंकि आज थोड़ा सा आपको पता है कि अस्पतालों की स्थिति अभी थोड़ा सा ठीक नहीं है, बेड मुश्किल से मिल पा रहा है, oxygen का भी बहुत कमी हो रहा है। तो सरकार इसमें बहुत एक कोशिश कर रही है, लेकिन अपने आप से भी जो है आपको थोड़ा सा इसमें तैयार रहने की ज़रूरत है। तो ये चीज़ आप उसमें यूज कर सकते हो। धन्यवाद।